हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप अच्छे होंगे, अपना और अपने गार्डन का अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। दोस्तों, आज जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, वो लेकर आई हूँ winterfloweringplant पर कि हमें कौन से winterfloweringplant अपने गार्डन में ऐड करने चाहिए। चलो तो दोस्तों, फिर वीडियो शुरू करते हैं और बताते हैं उन सारे flowering plant के नेम। पहला आता है मेरा ये जेरेनियम, जो मुझे बहुत पसंद है फ्रेंड्स। ये हैंगिंग बास्केट के लिए है, ये जेरेनियम आईवी है और एक जेरेनियम ऐसा आता है जिसे आप आराम से पॉट्स में भी लगा सकते हैं। दोस्तों, इसकी जो लीव्स होती हैं बहुत शाइनी होती हैं, बहुत खूबसूरत होती हैं और आप इसको हैंगिंग बास्केट में ज़रूर ज़रूर ऐड करें। दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा कलर्स में भी अवेलेबल होता है। दूसरा है वोयला। वोयला जो होता है पेंजी से कुछ मिलता जुलता हुआ होता है और इसमें काफ़ी सारे कलर्स आते हैं और इसमें एक हल्की सी महक भी आती है। जब आप इसके करीब जाओगे तो इसमें एक हल्की सी खुशबू भी आती है जो पेंजी में नहीं आती है। ये बहुत खूबसूरत प्लांट्स होते हैं, इसके फ्लावर बहुत खूबसूरत होते हैं, बटरफ्लाई के तरीके से लगते हैं। इसे आप अपने गार्डन में इस विंटर में ज़रूर ज़रूर ऐड कीजिएगा और ये बड़ी आसानी से आपको नर्सरी से मिल जाते हैं और सीड से भी बहुत आराम से ये लग जाते हैं। आप इसे सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। तीसरा है मेरी नज़र में और विंटर का सबसे खूबसूरत फ्लावर प्लांट जिसका नाम है पिटूनिया। पिटूनिया एक तरीके से विंटर के सारे फ्लावर्स का एक राजा होता है। ये काफ़ी सारे शेड्स में अवेलेबल होता है, जिसे आप अपने गार्डन में ज़रूर ज़रूर ऐड कीजिएगा, जिससे आपके गार्डन की, आपके बालकनी गार्डन की खूबसूरती में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। इसलिए फ्रेंड्स, पिटूनिया सभी का फेवरेट होता है। और इसकी आप बास्केट बनाइए, इसकी बास्केट बहुत खूबसूरत होती है। और दोस्तों, इसके बाद जो फ्लावर आता है वो है कैलीब्रोका, जिसे सुरफिनिया भी कहा जाता है। और इसके छोटे-छोटे फ्लावर होते हैं, पिटूनिया जैसे ही होते हैं फ्रेंड्स। और ये काफ़ी सारे कलर्स में आता है। और जितने भी प्लांट्स, जितने भी फ्लावर्स दोस्तों मैं आपको बता रही हूँ, इसके सीड्स अभी मार्केट में अवेलेबल हैं। आप इन्हें अभी लेकर सितंबर के लास्ट में ज़रूर ग्रो कीजिए। आपके पास बहुत खूबसूरत और बहुत सारे फ्लावर्स होंगे विंटर में, इसलिए अभी से तैयारी कर दीजिए। दोस्तों, ये है एलाइसम। एलाइसम में दोस्तों एक तो वाइट कलर आता है, एक येलो आता है। ये इसके छोटे-छोटे फूल होते हैं, इनमें भी बहुत अच्छी भीनी भीनी सी खुशबू होती है। आप इसे हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और वैसे भी ग्रो कर सकते हैं। ये बहुत खूबसूरत लगता है और आपके गार्डन में एक अच्छा लुक देगा, तो आप इसे भी ज़रूर ऐड कीजिएगा इस विंटर में। दोस्तों, अब चलते हैं आगे। आगे हमारे पास है बिगोनिया। बिगोनिया बहुत खूबसूरत होता है और इसको आप कटिंग से भी लगा सकते हैं। एक प्लांट्स ले आइए, आप उसकी छोटी-छोटी कटिंग लगा दीजिए, एक से कई सारे प्लांट बन जाते हैं। दोस्तों, ये कई सारे कलर्स में आता है। इसकी लीव्स भी बहुत खूबसूरत होती है, कॉपर और ग्रीन, अ, मिक्स होता है लीव्स में भी। तो ये बहुत प्यारा प्लांट है। ये आपको जितने भी मैं फ्लावर्स बता रही हूँ, ये आपको पूरी विंटर बहुत अच्छे से फूल देंगे अप्रैल तक।
दोस्तों, ये है प्राइम रोज़। प्राइम रोज़ भी बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत पौधा होता है जो आजकल नर्सरी में बहुत आसानी से मिल जाता है। इसका प्लांट थोड़ा सा हंड्रेड या सिक्सटी में आपको मिल जाएगा और इसके बहुत सारे कलर्स होते हैं दोस्तों। और ये आराम से आपको आजकल आजकल नहीं, अक्टूबर के फ़र्स्ट वीक में ये आपको आराम से आसानी से मिल जाएगा। ये आप पॉट में लगाइए, एक साथ दो तीन कलर लगाइए, Hangingbaskets में लगाइए फ्रेंड्स, तो ये बहुत अच्छा लुक देंगे। और ये कई सारे कलर्स में आता है, आपको कलर दिख ही रहे होंगे कितने सुंदर सुंदर इसके कलर होते हैं। तो सोचिए फ्रेंड, जब ये हमारे गार्डन में होगा तो हमारे गार्डन को कितना अच्छा लुक देगा। तो फ्रेंड्स, आप कुछ प्लांट्स को तो आप नर्सरी से ख़रीद सकते हैं, छोटे प्लांट आपको थर्टी फोर्टी में मिल जाएंगे और अगर आप सीड से लगाना चाहें तो इन्हें सीड से भी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। आगे जो हमारा नेक्स्ट प्लांट है वो है स्टॉक। स्टॉक का जो फूल होते हैं बहुत ज़्यादा कलर्स में आते हैं फ्रेंड्स, और आप इसको Hangingbaskets में इजीली लगा सकते हैं। आप इसकी मिट्टी और बनाते वक्त ध्यान रखिए वेल ड्रेन मिट्टी हो और उसमें थोड़ा बास्केट की जो मिट्टी हो थोड़ी हल्की हो। और फ्रेंड्स, ये बहुत सुंदर लगता है, इसे आप नॉर्मल पॉट में भी लगा सकते हैं, सीड से भी लगा सकते हैं और Hangingbaskets में भी लगा सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत winterflowering plant होता है। ये आपको पूरी विंटर बहुत अच्छे से फ्लावरिंग देंगे और ये आपको अप्रैल मई तक अच्छे फ्लावर देंगे। और जो दूसरा हमारा प्लांट है वो है डेंथस। डेंथस भी विंटर का बहुत अच्छा flowering plant है। इसके भी कई सारे कलर्स आते हैं। आप इसे अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए और आप इसको आराम से सीड से भी लगा सकते हैं और इसकी सैपलिंग भी ले सकते हैं, जो इजीली नर्सरी में आपको मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, डेंटस भी बहुत ही प्यारा प्लांट होता है, उसके फूल भी बहुत ही खूबसूरत होते हैं। और दोस्तों, इसके बाद आता है हमारा पेंजी। मैंने जैसे अभी आपको बताया था, वोयला पेंजी से मिलता जुलता हुआ तो होता है, पर इसके फ्लावर जो होते हैं वोयला से बड़े होते हैं। इसे मंकी फ्लावर भी कहते हैं और ये काफ़ी सारे शेड्स में आता है। आपको इजीली सर्दियों में ये नर्सरी पर मिलना शुरू हो जाएंगे। इनके छोटे प्लांट फाइव रुपीज़ से टेन रुपीज़ के मिल जाते हैं और अगर आप पूरा वेल डेवलप प्लांट लेंगे तो वो आपको थर्टी रुपीज़ में आराम से मिल जाएगा और आप चाहें तो इसे सीड से भी लगा सकते हैं। एक फ्लावर ये होता है, ये प्राइम रोज़ से मिलता जुलता हुआ होता है, आ, पर इसका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा, तो मैं इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका नाम ज़रूर लिख दूँगी फ्रेंड्स। तो इसको भी आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिएगा। ये बहुत ही सुंदर, इसके बहुत ही मल्टी कलर में फ्लावर्स आते हैं। एक बार मैं नर्सरी गई थी तब मुझे ये प्लांट मिला था, तो मैंने पिछले साल इसको लगाया था, तो इसने बहुत अच्छे फ्लावरिंग की है। आ, बस आप क्या जब Hangingbaskets वगैरह की सॉइल बनाएं तो उसे थोड़ा सा वेल ड्रेन बनाएं।
चलिए तो दोस्तों, ये थी सारी जानकारी विंटर फ्लावरिंग की, बास्केट्स की, कि जिसे आप आराम से अपने गार्डन में ऐड कीजिए और अपने विंटर गार्डन की खूबसूरती बढ़ाइए। फिर आपसे दोबारा से मिलूँगी नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक का अपने ध्यान रखिए, अपने गार्डन का ध्यान रखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। बाय बाय दोस्तों।